अगर आपकी राशी लीब्रा यानि तूला राशी है तो चलिए देख लेते हैं आज से 14 के बीच में जून मंत में यानि जून 2022 में आपका लव लाइफ कैसा रहने वाला है गाईस ही जेनरल रीडिंग है और जेनर स्पेसिफिक भी नहीं है तो चलिए स्टार्ट करते हैं एंजल मैसेज हम बाद में देखेंगे पहले हम में मैसेज देख लेते हैं पॉसिटिव रहना दसन टावर गाईस इस वीक में आप लोग एक ट्रांस्फोर्मिशन से गुजरने वाले हो ठीक है आपकी लव लाइफ में एक बड़ा सा चेंज आएगा एक ट्रांस्फोर्मिशन आएगा इस वीक में और आपके और आपके परसन के बीच में जो लव बन्ड है वो बहुत जादा स्ट्रांग होने वाले हैं यस वीक में अगर आप लोगों की बॉंट आप लोगों की रिलिशन्शिप में जो लव बन्ड है वो बहुँत जादा स्ट्रांग नहीं था आप लोगों में misunderstanding था ठीक है आप लोग एक दूसरे को समझना नहीं चाते थे एक दूसरे को समझना नहीं पा रहे थे और अगर आपकी relationship अच्छी नहीं चल रही थी तो ये सारी समस्या इस week में खतम हो रही है आप लोगों का जो दुख भड़ा face था आप दोनों के relationship में जो toxicity था तो वो इस week में जाने वाला है आप लोगों की relationship एक नए तरीके से शुरू होने वाला है ये the sun का card आया है आप देख सकते हैば आप लोगों की relationship में एक नया सुभा आने वाला है आप लोग एक दूसरे के लिए बहुती जादा deeply feel कर पाओगे बहुत से लोगों के लिए मुझे ऐसा लग रहा है कि आने वाले जो upcoming full moon है तब तक ये सब कुछ ठीक हो जाएगा अगर आपके relationship में कुछ भी problem था guys वो सब कुछ यहाँ पर ठीक होता हुआ नजर आ रहा है the tower moment के साथ आप लोगों के relationship में एक transformation आने वाला है जो भी phase था वो phase आपका change होने वाला है आप यहाँ पर देख सकते हैं ये पूरा negative card पूरी तरीके से positivity से भर जाने वाला है ठीक है और ये upcoming full moon तक होता हुआ नजर आ रहा है और ये जो transformation आप लोगों के relationship में आएगा तब आप दोनों की जो emotion है वो बहुत साथा strong हो जाएगी एक दूसरे के लिए आप दोनों एक दूसरे को बहुती जादा connected feel कर पाओगे आप बहुती जादा सोचने लगोगे अपने person के बारे में आपके person भी आपके बारे में बहुती जादा deeply सोचेंगे और मुझे यहां से ऐसा भी लग रहा है कि आप लोग जब पहली बार मिले थे एक दूसरे से तब जो sweet सा moment था जो soft moment था आप लोग बहुत ज़ादा याद करोगे गाईज और यही आप लोगों को एक नया सुभा तक ले जाएगा इस week में मुझे लग रहा है कि इस week में आप लोगों का transformation तो तैय है relationship में लव की तरफ से आप लोगों का एक बड़ा सा transformation यहाँ पर दिख रहा है और बहुत से लोगा transformation upcoming full moon तक complete हो जाएगा और जो singles है जिनके पास कोई love नहीं है वो wait कर रहे थे उनके पास भी एक नया offer लव की तरफ से आने वाला है कोई person है जो आपको बहुती ज़ादा पसंद करता है आपको बहुती ज़ादा stock करते है social media पर, online पर और वो person आपके साथ बहुती ज़ादा connected feel करते है emotional बहुती ज़ादा emotional नजर आ रहा है मुझे ठीक है उस person के तरफ से आपके पास एक proposal आ सकता है इस week में मुझे आसे ऐसा ही लग रहा है guys ये जो week है ये आप लोगों की जो love life है इसके लिए बहुती ज़ादा important होने वाले है guys ये angel message है अगर आप कुछ पूछना चाहते हो angel से तो आप पूछ सकते हो हाँ या नामे जबाब आ सकता है या फिर आपके situation के according जो angel को सही लगे वो message आ जाएगा ठीक है ओके चलिए देख लेते हैं yes अगर आपनी कुछ पूछा था angel से तो उसका answer हाँ आया है yes आया है positive है ठीक है तो यहाँ पर दिख रहा है कि आप दोनों आपकी relationship बहुती ज़ादा grow करने वाली है ठीक है love reading में sun का card बहुती सदा positiveness लेकर आता है guys ठीक है तो बिल्कुल भी चिंता मत कीजिए यहाँ पर कोई break up जगरा यहाँ पर नहीं है ठीक है आप लोगों की जो love life है उनमें transformation यहाँ पर दिख रही है आपके जो negative face था love life के तरफ से वो खतम हो जाने वाला है एक positiveness से शुरू हो जाएगा आपका love life बाई कि बाई चल गगाँ